भारत में करीब पाँच लाख लोग किसी अंगदान से मिलने वाले अंग के इंतज़ार में हर साल मर जाते हैं। अंगदान यानी ऑर्गन डोनेशन के लिए इच्छा मृत्यु यानी यूथेनेशिया की मांग के विषय पर बनी है फिल्म salaam venky. चौबीस साल का एक युवक होता है जो व्हीलचेयर पर है और एक गंभीर बीमारी से जूझ रहा है। वो हॉस्पिटल में एडमिट होता है और डॉक्टर कहते हैं कि वो कुछ ही समय का मेहमान है। वेंकटेश इस बात को पहले से ही जानता था और इसीलिए वो अपनी माँ पर दबाव भी बना रहा था इच्छा मृत्यु का। वो इच्छा मृत्यु की मांग क्यों कर रहा था जबकि वो तो कुछ ही दिनों में मरने वाला है। मेडिकली अगर आपकी नेचुरल डेथ होती है या आप हार्ट अटैक से आपकी मृत्यु होती है तो आप केवल अपने टिश्यूज़ यानी कॉर्निया, बोन्स या फिर हार्ट वॉल्व्स को ही दान कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी ब्रेन डेथ होती है, किसी व्यक्ति की अगर ब्रेन डेथ है हुई है तो उसके फिर बहुत सारे अंग जैसे किडनी है, लीवर है, हार्ट है, इंटेस्टाइन है, वो भी दान किए जा सकते हैं। तो वेंकी अपने लिए ऐसा ही चाहता था क्योंकि वो उस चीज़ का महत्व समझता था कि जब कोई अंग आपका काम ना कर रहा हो तो ज़िंदगी कितनी दुरूह हो जाती है। kajol जो इसमें वेंकटेश की माँ बनी है वो इसके लिए तैयार नहीं होती, लेकिन बाद में वो तैयार हो जाती है और कोर्ट में एक केस दायर किया जाता है। कोर्ट इस पर क्या फ़ैसला लेता है वो तो आपको फिल्म देखने पर ही पता लगेगा। लेकिन भारत जैसा देश जहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर पहले से ही और बहुत मजबूत होने की मांग कर रहा है, अभी हमें और बहुत सारे सुधार करने हैं, वहाँ यूथेनेशिया यानी इच्छा मृत्यु, वो भी अंगदान के लिए की इजाज़त देना कितना सही रहेगा? क्या इसका दुरुपयोग नहीं होगा? और क्या अगर डॉक्टर किसी को कह देते हैं कि ये मरने वाले हैं या कुछ ही दिनों के मेहमान हैं और वो बहुत पेन में हैं, तो उनको मृत्यु दे देना क्या उनकी हत्या नहीं होगी? यही सवाल हैं जो ये फिल्म उठाती है। ये एक उदास फिल्म है जिसे बहुत पॉजिटिव ट्रीटमेंट देने की कोशिश डायरेक्टर Revathy ने की है। इसके कलाकारों की अगर बात करें तो सभी ने बहुत कमाल का अभिनय किया है। kajol इसमें माँ के किरदार में है और ये एक सच्ची घटना पर आधारित फिल्म है। तो इस फिल्म में जो घटनाएं घटित हैं, जो परिवार का असहयोग दिखाया गया है, वो बहुत सारी डिफरेंटली एबल्ड जो पर्सनस हैं उनके केयर टेकर्स को या उनकी मदर्स को जूझना पड़ता है उससे। और भारत में खासकर आखिर में डिफरेंटली एबल्ड लोगों के केयर टेकर या फिर उनके प्राइमरी केयर टेकर या तो उनकी मदर ही होती है और अंत तक वही रहती है। ये एक ऐसी कहानी है जो सिर्फ माँ और बच्चे की ही बनकर रह जाती है।
यहाँ पर Kamal Sadanah जो हैं kajol के पति के रूप में बहुत दिनों बाद इसमें दिखाई दिए हैं। Aamir Khan इस फिल्म में वैसे ही है जैसा कि हमने ट्रेलर में कहा था, एक ठंडी हवा का झोंका है उनके लिए। Aamir Khan का पात्र इस फिल्म में kajol के साथ उनका क्या रिश्ता है ये ओपन रखा गया है। आप इसे उनका भय समझ सकते हैं, उनका विश्वास समझ सकते हैं। ये फिल्म आपको देखनी चाहिए या नहीं? अगर आप अंगदान या डिफरेंटली एबल्ड लोगों या फिर यूथेनेशिया इस तरह के विषय में रुचि रखते हैं तो आप ये फिल्म देख सकते हैं। अगर आप बहुत अच्छी kajol की एक्टिंग देखना चाहते हैं तो भी आप ये फिल्म देख सकते हैं। इस फिल्म में दो और कलाकार हैं जिन्होंने बहुत अच्छा अभिनय किया है। वो हैं जो जिन्होंने पात्र निभाया है वेंकी की बहन का और वेंकी की गर्लफ्रेंड जो कि एक विजुअली इम्पेयर्ड लड़की है। डॉक्टर के रोल में Rajeev Khandelwal बहुत अच्छे लगे हैं। हमें भी देखना है कि ऐसे डॉक्टर कहाँ मिलते हैं जो पेशेंट के तीमारदार के लिए चाय लेकर आते हैं और उनके साथ चाय पीते हैं। ऐसे डॉक्टर हमें भी चाहिए। एक बहुत ही संवेदनशील विषय पर Revathy ने ये फिल्म बनाई है और उसी तरीके से उसे निभाया भी है। लेकिन फिल्म में कहीं भी कुछ भी अनप्रिडिक्टेबल नहीं है। हर एक सीन के बाद आपको पता होता है कि आगे क्या होने वाला है। सच्ची घटना पर आधारित फिल्म है तो इसके साथ बहुत कुछ किया भी नहीं जा सकता था। आप Popcorn Talkies की तरफ से इस फिल्म को दिए जाते हैं 3 स्टार्स। नमस्ते, मैं पारुल।